दोस्तों नशा करना तो बुरी बात है, लेकिन नशा करके 20 सटक पे कान करना उससे भी बुरी बात है क्योंकि ऐसा करने का बहुत बढ़ा फामियाजा चुकाना पड़ सकता है पर सस्ता नशा करने वाले नशेडी लोगों को ये बात समझाने का काम वहांस के आगे बीन बजानी जैसा ही है आपके लिए लेकर आए ये कमाल का वीडियो जिसका हर एक पार्ट हर एक वीडियो क्लिप आपको खोब हसाने वाले है वीडियो के एंड तक अगर आप नहसे तो आपका पूरा इंटरिनेट डेटा वापसी हमारी तरफ से नशेडी लोग दूसरों के पंगों में अपनी टांग ना घुसाएं भाई ऐसा तो हो ही नहीं सकता इंसान हो या जानवर जिसके बीच हाता पाई हो रही हो ये लग घुसी जाते हैं अब इस वीडियो को देखे सड़क किनारे दो गाये एक दूसरे से भिड़ रही थी कि बीच में एंट्री हुई हमारे इंडियन सुपर हीरो की नशे में दूती है आदमी दोनों गाये को लड़ने से रोकने लगा लेकिन सुपर हीरो का दाउं उसी पर उल्टा पड़ गया और अब गाये ने उससे मार कर उच्छाल कर उससे नीचे पटख दिया बेचारी की तश्रीफ ऐसे चूर चूर हो गई कि वो वहीं बैठ गया नशे में दूती ये दो आदमी जिस सरह से लड़ रहें उसे देखकर आपको लगेगा ही नहीं कि ये भारत के किसी गाओं का वीडियो है क्योंकि इनका लड़ने का स्टाइल देकर ऐसा लगता है कि जैसे ये दोनों कराटे या फिर बॉक्सिंग सीखे आए हैं लेकिन डीजे पे डांस के साथ साथ फाइटिंग ये कौन सा दरीका है बाए आखर उन्हें एक महिला ने आकर वहां से भगा दिया वरना ने पता नहीं ये कब तक वहां पर ऐसी हवा में फाइटिंग करते रहते दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे लाइक जरूर कर दीजेगा नशे में गाड़ी चलाना कानूनन जुर्म है क्योंकि इनसान को खुद का ही होश्ट नहीं रहता तो वो गाड़ी क्या चलाएगा लेकिन भैस पर सवार होना किसी भी तरह का कोई उलंगन नहीं है जो इस आदमी को शायद बखो भी पता है इसलिए उस आदमी ने उस पर सवार होकर घर जाने का फैसला क्या सिर्फ बैठा ही नहीं बल्कि उल्टा बैड़ गया बैस आम तोर पर बहुत शांस वभाव की होती है पर बैसे का कह नहीं सकते लेकिन फिर भी ये आदमी उस पर आसानी से बैठ गया वरना अगर ये कोई बैल होता तो उस पर बैठना तो दूर वो इस आदमी को खड़े होने लायक भी नहीं छोड़ता बात अगर हमारे देशी बेवड़े भाईयों की करें तो उनके आगे वी देशी बेवड़े भी पानी भरते नजर आते हैं अब होली का तहवार हो और वो पैग ना हो ऐसा भला कैसे हो सकता है मगर इन दो पैग मारने के बाद क्या होता है ये आप ही देख लीजे आपने जानवरों को आइने में देख कर लड़ते वे या घुसा करते वे जरूर देखा होगा क्योंकि उन्हें लगता है कि सामने कोई और जानवर है लेकिन इन अंकल ने तो पीने के बाद उन्हें पीछे छोड़ दिया पहले तो ये उस आइने को जाकर धड़क गए और स उसे बात करके उसे बाद उसे जाने के लिए कहने लगे लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि वो सुभा तक ऐसे ही करते रहेंगे तब भी वो कहीं नहीं जाने वाला बाई साहब आइने में खुद को ही देकर खुद को ही रास्ता दे रहते और सोच रहे हैं रास्ता देने के ब की पीच बनाये कुटले से बाते करता देखाई दे रहा है और उन पे चिला रहा है कि गूंडिया कैश्यू मार्ति और इस आद्मी को देकर ऐसा लगता भी है कि वह काफी घूस्सेमें भी है जिस तरह से वह उन पुतलों पर चिला रहे हैं ऐसा लगता है यहां अपनी भडास निकाल रहे हैं यहां तक कि उन्होंने फुतले के कान की नीचे भी बजा दी जैसा कि इस आदमी को ही देख लीजे जो जमीन को तालाब समझ कर मशली बन रहा है वो भी सोच रहा होगा इतने तैरने के बावजूद भी वो आगे क्यों नहीं जा पा रहा है इंसान सबसे जादा बहादरी वाला काम शराप के नशे में ही करता है जिसका एक नमूना आप अभी देखने जा रहे हैं यह आदमी नशे में पूरी तरह से दोत होकर नदी के किनारे एक मगरमच के पास आकर बैठ गया और उससे बाते करने लग गया आसपास के लोग ने जब उस मगरमच को देखा तो उस आदमी को आगाह करने की कोशिश की और उसको बता रहें थे कि पीछे आ जाईए लेकिन वो लगातार उस मगरमच से किसी गहरे दोस्त की तरह बात कर रहा था और लोगों को भी ये कह रहा था कि अगर हम जानवरों को तकलीफ नहीं देंगे तो वो भी हमें तकलीफ नहीं देंगे वो अंकल लोगों से कही रहते कि जानवर भगवान का रूप होता है अंकल बार बार मगरमच के पास जाते और कभी उसका आशिरवाद लेतों तो कभी उसे सहलाते लेकिन अंकल के इतने बार हाथ लगाने के बावजूद भी उस मगरमच ने उन पर एक बार भी हमला नहीं कहा काफी देर उस आदमी की बाचीत के बाद मगर मच पानी में निकल लिया लेकिन उसने एक बार भी अंकल को तकलीव देने के बारे में नहीं सोचा इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि यहाँ इस आर्टिस ने कॉस्ट्यूम पहन रखा है और इसने थोड़ी भी पी रखी है और यह सब मिला कर देखा जाये तो ऐसा लगता है कि उस चोटे काटून ने इस नशे में धुत आदमी को अपने कंधों पे उठाय रखा है और उसे वहाँ से ले जाने की कोशिश कर रहा है लेकिन इंपॉर्टन बात तो यह है कि ऐसा करके भी यह लोगों को इंटेटेंट कर रहे हैं यह वीडियो देखने में सच में बहुत जादा पनी है इसके लिए एक लाइक तो जरूर बनता है ऐसा आम तोर पर हिंदी फिल्मों में नजर आता है जब कोई हसीना दिल तूटने पर सड़कों पर टुन होकर हंगामा करने लगती है मगर पिछले साल नवंबर के महिले में जैपुर से खुब वारल हुई इस लड़की ने असल में ऐसा कुछ करके सिर्खियों में अपनी अलगी जगा बना ली इसने शराब क्यों पी इसका कारण तो महतरमा ही जानती है मगर इसने शराब पीने के बाद क्या कुछ नहीं किया पूरा देश जानता है वो भी बहुत अच्छे से भड़की ने शौट ड्रेस और आँकों पर फैशनेबल चश्मा लगा है ये लड़की 20 लड़क पर कार रोकर खड़ी हो गई और किसी मॉडल की भाती पोस दीने लगी है और गालियां देने दोनों ही कामों में कोई कसर नहीं छोड़ी है आदे घंटे तक चले इस ड्रामे के बाद पुलिस यहां पहुशती है और मैडम जी के अच्छे से पोस कैसे दिया जाता है ये बड़े अच्छे से सिखा दिया जाता है अब दोस्तों जो वीडियो आपको दिखाने वाला हूँ वो भी जैपूर का ही है दोस्तों दारूपी के ड्राइव करे जा रही ये लड़कियां आक्टिवा भगाये जा रही है और दोस्तों लड़का मतलब उनसे कुछ कहना चाह रहा है और लड़का अगर उनकी वीडियो उतार रहा है वो उन्हें साइड नहीं दे रही है और उसके बाद वो लड़के से ही जाके लड़ रही है तो इस वीडियो को भी आप देख लें तो अभी जो मैं आपको दिखाने जाऊंगा इससे आप इमानदार दिल का शरीफ इंटेलिजन शरावी आपने कभी नहीं देखा होगा पहले रास्ते से जाते कुछ लोगों ने इस अजीब से आदमी की रिकॉर्डिंग की जो किसी पुतले की तरह बीच में कड़ा था जब इन लोगों ने उससे आवाज दी तो उसे होश आया और वो वहां से चलने लगा लेकिन उससे चला कहां जाने लगा था क्योंकि वो पूरी तरह से नशे में धुता और जाकर एक फैन से टकरा कर गिर गया पीने के बाद लोग स्टैचू की तरह कड़े रहते हैं ये तो आज मैंने पहली बार देखा क्या आपने पहले कभी देखा है कॉमेंट में जरूर बताएगा कभी कभी ऐसा होता है कि हम किसी ऐसी जगा में फस जाते हैं जगा या लोकेशन की वज़ा से या टाइमीं की वज़ा से जहां पे गाड़ियों की सुविधा नहीं होती है और ऐसे में या तो हम पैदली चलते हैं या हम रहने के विवस्था करते हैं लेकिन अगर आप ऐसा करते हैं तो ऐसा करने की आपको नौबत नहीं आएगी, बस आपको इन भाई साहब का फॉर्मूला फॉलो करना है, आपको यहां से ले जाया भी जाएगा और स्वागत में सतकार भी किया जाएगा. कहते हैं कि बिहारी बाबु से रकराना मत, कभी और उपर से वो दो घूट मार कर आया, हो तो बिल्कुल भी नहीं, अगर विश्वास ना हो तो देख लो आप भी. कभी कि लिए हमको खड़ा कर दो तो दो को चाला धुनिया हम से ला देंगे, तो कैसी से इसा हो गा, यासो राक्टर हो या तो नर्स हो, पोई नहीं सुनता, पोई नहीं सुनता, को यहार बोलता है कि हम गलना जर्गा है को यह ताба बाबाद में हम लोग तो गडिए आज के ले रखी है इसलिए तो बोल रहे हैं वाई वह क्या बात रही मगर कुछ भी कहो ये आदमी बले ही शरावी हो लेकिन इसने बाहर बड़ी कमाल की की है क्यों हमने सही कहा ना तो दोस्तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही है आपको इसमें से किसकी अतरंगी हरकते सबसे जादा मज़िदार लगी हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएगा अगर आप इस वीडियो को पार्ट टू भी चाहते हैं तो कॉमेंट में पार्ट टू लिखके हमें जरू बताना और इस वीडियो को शेयर करके लाइक दी करना बिल कुभी मत भूलना है